दस महीने पहले हुई हाई प्रोफाइल ब्लाइंड मर्जर के मुख्या रोपी को गिरफतार कर आज सतना पुलिस ने पक्तक शेप कर दिया आदीम जाती कल्यान विभाग सन्योजक अभिशेक सिंग की हत्या का मुख्या रोपी पी डावली डी एसजियो परदीप सिंग को आखिरकार सतना पुलिस ने गिरफतार कर लिया 13-14 अगस्त 2018 की दर्मियान जात अभिशेक सिंग की सतना के सिविल लाइन सरकारी बंगले में हत्या कर दी गई थी सरकारी अफसर की सिविल लाइन जैसे सेव जोनस्ति सरकारी बंगले में हत्या से पूरे परदेश में संसनी फैल गई थी अंधी हत्या में गवास भूत के अभाव में पुलिस हवा में हाथ पैर मारने लगी सतना पुलिस ने कुछ दिन बाद लिंक मिलने पर शेहडोल के शेर खान नाम की युव को गिरफतार किया पूछतास में मृतक अभिशेख सिंग की पतनी अनामिका सिंग जो उस समय उमरिया PWD में SGO थी और शेहडोल PWD SGO परदीप सिंग के बीट समंदो का खुलासा किया जिसे अंधी हत्या की पूरी गुथी सूलज गई शेर खान की गिरफतारी के बाद SGO परदीप सिंग फरार हो गया सतना पुलिस तलास करती रही लेकिन उसकी गिरफतारी नहीं हो सकी सतना पुलिस ने अभी शेक खत्या कान का मुख्या रोपी बनाते हुए परदीप सिंग को फरार घोशित कर 30,000 का इनाम घोशित कर दिया था दसमा बाद आखिर कार फरार मुख्या रोपी परदीप सिंग को आज सतना पुलिस ने गिरफतार कर लिया हलांके आरोपी परदीव द्वारा सेरेंजर की बात सान ने आई है पुलिस पूरे मामले की कड़ी जोड कर आवश्यक लिखा पड़ी में जूटी है आज पुलिस ने आरोपी को अदालत में पेश किया है सतना पुलिस आरोपी की दिमांड लेगी और मामले की जरूरी तफिश और बियान लेगी यह थाना सीविल लाइन की घटना थी अभी शेक हत्याकान में आज इसका जो मुख्य आरोपी था प्रदीर सिंग इसको लगातार जो हमारी टीम में लगी वी थी इसमें काफी दिनों से हम लोग प्रयास रथ थे और उसी दबाओ के प्रयास से आज उसने यहां पर उपस्तित हुआ है और उसके गिरत्ता रिकी जा रही है क्या रिमांड में रखी जाएंगे प्या लिया जाएगा और जो रिकावरी होना है वो की जाएगी इनाम भी उस पर आरोपी पर तीज़ार का इनाम गोशित था